कुछ समय से, दो तीन हफ्ते से एक विषय आ, कलीसिया का लोगों का सामने प्रचार का रूप में, मैसेज का रूप में, संदेश का रूप में बांट रहा था। वो मैसेज यही है, हम मसीह लोग ईमानदार होना है। आमीन। ईमानदार का आशीष काफी बड़ा है। आमीन। BIBLE के अंदर हम आराधना करने वाला परमेश्वर एक ईमानदार परमेश्वर है। आमीन। हमारा परमेश्वर को अलग अलग अच्छे अच्छे स्वभाव है, सारे अच्छे स्वभाव है, इसलिए हमारा परमेश्वर अच्छा है। आमीन। कितने लोग बोलते हैं यीशु अच्छा है? आमीन। यीशु अच्छा है क्योंकि यीशु में कोई कमी नहीं है। आमीन। वो पूर्ण भला है। आमीन। पूर्ण में वो अच्छा है। उसमें से एक सर्वोत्तम हमारा परमेश्वर का स्वभाव है ईमानदार होकर रहना है, ईमानदारी में काम करना है। आमीन। परमेश्वर अपना वाचा में ईमानदार है, अपना वचन में ईमानदार है, अपना वायदा में ईमानदार है, अपना आदेश उपदेश में ईमानदार है, अपना कामों में ईमानदार है, अपना उपस्थिति में ईमानदार है। हर बातों में हमारा परमेश्वर कौन है? ईमानदार परमेश्वर है। इसलिए इतना बड़ा ईमानदारी परमेश्वर को पहचानने के लिए प्रभु हमारा बुद्धि को खोला, अवसर दिया, आयु में एक धन्य अनुभव दिया है। इसलिए परमेश्वर हमसे ये चाहते कि हम कभी टेढ़ा व्यक्ति नहीं होना, कोई गलत व्यक्ति नहीं बनना, परमेश्वर का सामने ईमानदार होकर रहना है। आमीन। आमीन। ईमानदार का विपरीत शब्द क्या होते हैं? हाँ, टेढ़ा व्यक्ति है, बेईमान। इसका मतलब वो दिल से सही नहीं है, सीधा नहीं है, सीधा नहीं है। लेकिन ईमानदार व्यक्ति हमेशा दिल से सीधा हुआ, खरा होगा। हमें इनका खरा व्यक्ति। BIBLE के अंदर अनेक लोग इसके लिए दृष्टांत है। मैं आज एक व्यक्ति का दृष्टांत BIBLE से सिखाकर हम प्रार्थना करने के लिए जा रहे हैं। आमीन। Daniel का पुस्तक में आइए। Daniel का पुस्तक छह अध्याय इसका पांचवा वचन कोई पढ़िए, चार और पांचवा वचन पढ़िए, चार वचन से लेकर पढ़िए। Daniel का पुस्तक अध्याय छह वचन चार और पांच।
तब अध्यक्ष और अधिपति राज कार्य के विषय में Daniel के विरुद्ध दोष ढूँढने लगे, परंतु वह विश्वास योग्य था और उसके काम में कोई भूल या दोष ना निकला और वे ऐसा कोई अ-, अपराध या दोष ना पा सके। तब वे लोग कहने लगे, हम उस Daniel के परमेश्वर की व्यवस्था को छोड़।
आमेन। बस, थैंक यू। चार वचन में साफ लिखा हुआ है, Daniel विश्वास योग्य बनकर रहा। छह अध्याय इसका, इसका लास्ट वचन अट्ठाईस वचन भी पढ़िए।
इस प्रकार Daniel द्वारा और कुस्रू फरीस, फारसी दोनों के राज्य के दिनों में सुख चैन से रहा।
आमेन। Daniel नेबूकदनेस्सर राजा का समय में भी, दार्यावेश राजा का समय में भी बाबिलोन में, अन्य देश में, शत्रु देश में कैसे रहा? कैसे रहा?
सुख चैन से।
अट्ठाईस वचन अच्छा से पढ़ना। एकदम शुभता में रहा, एकदम स्वस्थ में रहा। आमेन। समझ लीजिए, Daniel का बारे में अगर हम पढ़े हैं तो इज़राइल में बाबिलोन का राजा आ गया। तीन बार वो आके यरूशलेम को आक्रमण किया। उनका नाम है नेबूकदनेस्सर राजा। बाबे, बाबिलोन राजा आकर आक्रमण किया। आक्रमण करके वहाँ का आराधनालय को नाश किया। आराधनालय के अंदर का पूजा का सामग्री, प्रार्थना करने के लिए पुराना नियम का आलय के अंदर आराधना के लिए इस्तेमाल किया हुआ सोना चांदी इत्यादि बहुमूल्य जो बर्तन होते हैं, पूजा के लिए इस्तेमाल किया हुआ सारी सामग्रियों को चोरी करके अपना देवता का मंदिर में लेके रखा। बाद में वहाँ का राजा एक डिक्लेरेशन किया, यहूदी देश से कुछ अच्छे बच्चों को भी क्या करना, पकड़ के लेके आना, हम गुलाम बनाकर वो बच्चों को हमारा राजधानी में इस्तेमाल करेंगे। ऐसे अनेक बच्चों को लेके आया। वो लोगों से कुछ लोगों का नाम हम अच्छा से जानते हैं। एक Daniel था, दूसरा शद्रक, मेशक, अबेदनगो, ऐसे अनेक बालकों को पकड़ के गुलाम बनाकर बाबेल देश में लेके आया। यहां हम पढ़ते हैं, लेकिन अन्य देश में, शत्रु देश में गुलाम बनकर ये बच्चा रहने का समय Daniel का विषय को लेकर वहां पर एक शब्द लिखा हुआ है, छह का चार में, वो कौन था? विश्वास योग्य। इसका मतलब क्या है? हाँ, ईमानदार होकर रहा है। आमेन, आमेन। अन्य जाति लोगों का सामने, शत्रु सेना का सामने, शत्रु राजा का सामने, परमेश्वर को नहीं जानने वाला अनविश्वासी लोगों का सामने Daniel कैसे रहा? विश्वास योग्य व्यक्ति। छह वचन, छह अध्याय एक से लेकर पढ़िए, अच्छा से आपको समझ में आएगा। पढ़िए।
दारा को यह अच्छा लगा कि अपने राज्य के ऊपर 120 ऐसे अधिपति ठहराए जो पूरे राज्य में अधिकार रखें, और उनके ऊपर उसने तीन अध्यक्ष जि-, जिनमें से Daniel एक था, इसलिए ठहराया, ठहराए कि वे उन अधिपतियों से लेखा लिया करें और इस रीति राजा की कुछ हानि ना होने पाए।
हाँ, हाँ,
जब यह देखा गया कि Daniel में उत्तम आत्मा रहती है, तब उसको उन अध्यक्षों और अधिपतियों से अधिक प्रतिष्ठा मिली। वरन राजा यह भी सोचता था कि उसको सारे राज्य के ऊपर ठहराए। तब अध्यक्ष और अधिपति राजकार्य के विषय में Daniel के विरुद्ध दोष ढूँढने लगे, परंतु वह विश्वास योग्य था और उसके काम में कोई भूल या दोष ना निकला और वे ऐसा कोई अपराध व दोष ना पा सके।
आमेन, आमेन। आजकल ईमानदार का विषय के लेके बात करें हैं तो BIBLE में बहुत सारे वचन हैं। यीशु मसीह जन्म लेने से पहले इस धरती में हजार साल पहले रहा हुआ एक व्यक्ति था, कौन? दाऊद। दाऊद बारह भजन संहिता में एक बात बोलते हैं। बारह भजन संहिता का पहले वचन पढ़िए। बारह भजन संहिता का पहले भजन।
हे परमेश्वर बचा ले, क्योंकि एक भी भक्त नहीं रहा, मनुष्यों में से विश्वास योग्य लोग मर मिटे हैं।
आमेन। यीशु मसीह जन्म लेने से एक हजार साल पीछे रहा हुआ, आज से तीन हजार साल पहले रहा हुआ एक व्यक्ति था, कौन?
दाऊद। इतना बड़ा पोयम लिखा हुआ, कविता लिखा हुआ, परमेश्वर को महिमा करने वाला, वर्णन करने वाला गीत लिखा हुआ वो व्यक्ति अपना एक गीत में, एक कविता में, एक भजन संगीता में, एक कीर्तन में ऐसे कीर्तन करते हैं, हे परमेश्वर, भक्त लोग हाँ मनुष्यों का बीच में बहुत कम होते जा रहे हैं और विश्वासी योग्य लोग बिल्कुल हाँ गायब हो रहे। आजकल कुछ भक्त लोगों को देखें तो बहुत है इधर उधर, लेकिन ईमानदार लोगों को मिलना बहुत मुश्किल है। आमीन। दाऊद अपने समय के बारे में बता रहे, देखो ईमानदार लोग कम होते जा रहे, कम है। और हम पढ़े तो यीशु मसीह जन्म लेने से कम से कम सात सौ साल पहले रहा हुआ यिर्मयाह क्या बोलते हैं? पांच अध्याय, यिर्मयाह का पुस्तक पांच अध्याय में आइए, पांच अध्याय एक और दो तीन वचन पढ़िए। यिर्मयाह का पुस्तक पांच अध्याय एक दो तीन वचन।
ये यरूशलेम की सड़कों में इधर उधर दौड़कर देखो, उसके चौकों में ढूंढो, यदि कोई ऐसा मिल सके जो न्याय से काम करे और सच्चाई का खोजी हो, तो मैं उसका पाप क्षमा करूंगा। यद्यपि उसके निवासी यहोवा के जीवन की शपथ भी खाए, तो भी निश्चय वह झूठी शपथ खाते हैं। हे यहोवा, क्या तेरी दृष्टि सच्चाई पर नहीं है? तूने उनको दुख दिया परंतु वे शोकित नहीं हुए। तूने उनको नष्ट किया परंतु उन्होंने ताड़ना से भी नहीं माना। उन्होंने अपना मन चट्टान से भी अधिक कठोर किया है। उन्होंने पश्चाताप करने से इनकार किया है। फिर मैंने सोचा, ये लोग तो कंगाल और अबोध ही हैं, क्योंकि ये यहोवा का मार्ग और अपने परमेश्वर का नियम नहीं जानते। इसलिए मैं बड़े लोगों के पास जाकर उनको सुनाऊंगा, क्योंकि वे तो यहोवा का मार्ग और अपने परमेश्वर का नियम जानते हैं। परंतु उन सबों ने मिलकर जुए को तोड़ दिया है और बंधनों को खोल डाला है।
आमीन। वहां पर पिछले हफ्ते भी हमने पढ़ा था यिर्मयाह का वचन, कौन सा वचन है? पांच का तीन में। अच्छा से एक और बार पढ़िए।
हे यहोवा, क्या तेरी दृष्टि सच्चाई पर नहीं है?
हाँ, हाँ,
तूने उनको दुख दिया परंतु वे शोकित नहीं हुए।
हाँ।
तूने उनको नष्ट।
यहां पर लिखा है, हे परमेश्वर तेरा दृष्टि सच्चाई पर। यहाँ पर ईमानदार के लिए, ईमानदारी के लिए, विश्वास योग्यता के लिए लिखा हुआ एक शब्द है सच्चाई पर। आमीन। देखिए, परमेश्वर महान है, अच्छा परमेश्वर है। आपका बाहर का चीज देखने से ज्यादा प्रभु आपका अंदर का चीज देखते हैं। आमीन। आप कितना सच व्यक्ति है। शायद आप ज्यादा अन्य भाषा नहीं बोलने वाला व्यक्ति होगा, जितना बोल सकते हैं बोलना है, लेकिन अंदर से सबसे पहले सच होना है आप। हालेलुया। आप कितना भी प्रचार करने वाला व्यक्ति हो, परमेश्वर को कोई नाराज नहीं है, लेकिन उससे भी बढ़कर आप दिल से सच होकर प्रचारक बनने के लिए कोशिश कीजिए, आपका जिंदगी बहुत सफल होगा। हालेलुया। इसलिए आज मैं कहने का मतलब वचन से एक एक शब्द इतना अच्छा से सिखाने का मतलब यही है, यीशु मसीह का लोग ईमानदार होना है। आमीन। कभी भी झूठा, नकली, ऐसे टेढ़ा कोई व्यक्ति कभी नहीं बनना। सेवक हो, विश्वासी हो, भाई हो, बहन हो, पापा हो, मम्मी हो, कोई भी हो, प्रभु आपसे ढूंढते हैं क्या? ईमानदारी। हालेलुया, सच्चाई। यहां देखिए, दार्यावेश राजा का समय में भी और बाबिलोन राजा का नेबूकदनेस्सर का समय में भी Daniel एकदम स्वस्थ में रहा, शुभता में रहा, आशीष में रहा। क्यों? उनका जीवन में अनेक क्वालिटी से एक क्वालिटी था, वो विश्वास योग्य व्यक्ति था। हालेलुया। शायद आपका घर के अंदर बहुत सारे शत्रु लोग होगा, आपको निंदा करने वाला, नफरत करने वाला, आपका गलती पकड़ के आपको बदनाम करने के लिए बहुत सारे लोग आपका ऑफिस में होगा, आपका आस पड़ोस में होगा, लेकिन वो लोगों का सामने भी आप एक ईमानदार व्यक्ति बनकर रह सकते हैं। तो मैं आपको गारंटी देता हूं, Daniel जैसा शत्रुओं का सामने परमेश्वर आपके लिए मेष बिछाने के लिए जा रहा है। हालेलुया। आज निंदा करने वाला लोगों का सामने विश्वास योग्य व्यक्ति आपका अवस्था को प्रभु बदलने के लिए जा रहा है। आमीन। BIBLE के अंदर, Daniel के अंदर ये विश्वास योग्यता का, ईमानदारी का स्वभाव होने का कारण एक गुलाम बनकर रहने का समय भी अन्य देश में जाकर शत्रुओं का बीच में रहने का समय भी परमेश्वर शत्रुओं का सामने उनको अध्यक्ष बनाया है। आमीन। ऊंचा बना दिया है। आपको सबको पता है उनका कहानी का बारे में, Daniel का कहानी। ये BIBLE का कहानी नहीं है, ये हिस्टोरिकल ट्रूथ है। आमीन। BIBLE के अंदर जितना भी चीज लिखा हुआ है, एक दिन कोई दादा और दादी ऐसे स्वप्न दे के लिखा हुआ चीज नहीं है, कोई कहानी नहीं है। खुदावंद परमेश्वर का ओर से परमेश्वर दिया हुआ वाणी है, वो चरित्र के अंदर लिखा हुआ चरित्र बात भी है। आमीन। यहां पर Daniel एक विश्वास योग्य बनकर रहा। हम सबको पता है दार्यावेश का समय में, एक राजा का समय में उनका बड़ा देश होने का कारण उन्होंने 120 प्रोविंस बनाया, प्रविश्य बनाया, इसको 120 स्टेट बना दिया। उसको चलाने के लिए देखो, हमारा इंडिया एक बड़ा देश है, एक प्रधानमंत्री है, लेकिन राज करने का सुविधा के लिए इंडिया को अलग-अलग स्टेट बना दिया। स्टेट बनाने के बाद एक एक स्टेट के ऊपर एक मुख्यमंत्री है। वैसे उस समय का बाबेल देश को भी वो लोग 120 भाग कर दिया। वो 120 भाग के ऊपर एक एक बड़ा लोगों को नियुक्त किया। उसके बाद बताया, आप लोग पूरा ऑडिट करके जो फंड हम देते हैं, जो प्रोजेक्ट हम बताते हैं, जो पार्लियामेंट में हम आ, पास करने वाला कानून है, आप लोग लागू करना है। 120 लोगों का बड़ा लोगों का कर्तव्य है सारे कार्रवाई करना। अगर वो लोगों के ऑडिटिंग में और कुछ नकली, कुछ झूठा काम है क्या करके चेक करने के लिए और तीन लोगों को अपॉइंटमेंट किया। वो तीन लोगों से एक व्यक्ति था कौन? Daniel. समझ लीजिए, ये तीन लोगों से, प्रमुख अध्यक्ष लोगों से दो लोग बाबेल का लोग हैं, लेकिन एक व्यक्ति एक आ गुलाम व्यक्ति है। लेकिन वहां का देश का लोग ढूंढने लगा, इनको कहीं ना कहीं निकालना है, इसलिए इनके अंदर कुछ गलती ढूंढना है। वो गलती ढूंढ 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 के आया, लेकिन Daniel के अंदर एक गलती भी नहीं हुआ। हालेलुया। समझ लीजिए, अगर ज्यादा लोग आपका जिंदगी को ढूंढे तो Daniel जैसा कोई गलती नहीं है करके वो लोग गवाही देगा क्या?
उस प्रकार का एक लाइफ का एक कस्टोडियन बनना है हम एक एक व्यक्ति। आमीन। Daniel का जिंदगी देखिए, इसलिए Daniel बाद में बहुत ऊंचा लेवल में, हम कभी-कभी प्रभु के सामने बैठ के दुआ करते हैं, प्रभु जी गुफा में शेर का मुंह को आप बंद करके Daniel को बचाया, मुझको भी बचाओ, मैं भी प्रभु का बेटा हूं, मैं तुमको जानने वाला व्यक्ति हूं, सच बात है। लेकिन Daniel का स्वभाव है क्या आपके अंदर? ये नहीं बताते अनेक लोग। मैं भी Daniel जैसा एक बेटा हूं, मैं आपको, अ, जानने वाला, प्रार्थना करने वाला व्यक्ति, मुझको, मुझको भी छुड़ाओ करके आप लोग प्रार्थना कर रहे, लेकिन, अ, शेर खा के जा रहे हमें। <laughs> क्यों? Daniel जैसा क्वालिटी हमारे अंदर नहीं है। हमें Daniel प्रार्थना भी नहीं किया, लेकिन स्वर्गदूत को भेजकर प्रभु शेर का मुंह को बंद करवाया। क्यों? वो ईमानदार व्यक्ति था। हालेलुया। अगर आप ईमानदार है तो मैं गारंटी देता हूं, दुनिया का कोई भी शैतान शेर आपका घर का दरवाजा पे नहीं आ सकते हैं। हालेलुया। अगर आएगा तो भी एक चक्कर मार के जाएंगे, आपको नहीं छुएगा। हालेलुया, हालेलुया। देखो Daniel गुफा के अंदर, शेर का गुफा के अंदर गया है, लेकिन सुबह का समय हम सबको जानते हैं, दार्यावेश राजा, उस समय का राजा सुबह आकर बुलाते किसको? Daniel को। हे Daniel, क्योंकि उनको भी पता है Daniel ईमानदार व्यक्ति है, शेर भी कुछ नहीं कर सकते हैं। हालेलुया। लेकिन पिछले दिन लोगों को प्रसन्न करने के लिए राजा कानून बना के उनको अंदर डाल दिया, लेकिन सुबह सुबह वो राजा आके हमें बुलाएगा तो हमारे अंदर क्या विचार आएंगे? लेकिन Daniel बताया आपको लंबाई हो जाए। किसको? राजा को। हमारा मन में क्या आएगा? कोई नहीं बोलना, मन में आया हुआ कोई भी गाली अभी यहाँ नहीं बोलना, लेकिन आपको पता है कि क्या आएगी। आपको गुफा में डाला हुआ व्यक्ति के साथ क्या बोलना है करके आपका मन में आया होगा कुछ ना कुछ। हमें ऐसे होगा हमारा मन में, लेकिन खुदावंद परमेश्वर का एक ईमानदार व्यक्ति के अंदर कभी भी ऐसे नहीं आएगा। हालेलुया। आपको दोष करने वाला व्यक्ति को भी देखे आशीष करने के लिए एक मन हमारे अंदर होना है। आमीन। Daniel इतना शुभता में, आशीष में, ऊंचा पदवी में आने के लिए एक ही कारण है, उनके अंदर एक ईमानदारी स्वभाव था। इसलिए भाई और बहनों, आपका ऑफिस के अंदर, आपको नियुक्त किया हुआ कंपनी के अंदर आप ईमानदार होकर रहिए। मैं आपको गारंटी देता हूं, बाकी सब लोग आपका एक अगेंस्ट होकर आपको टर्मिनेट करने के लिए कोशिश करें तो भी वो टर्मिनेशन आपका जीवन में सफल नहीं होगा। उनका सामने प्रभु ऊंचा पदवी में आपको रखेंगे। हालेलुया। Daniel इतना अच्छा ईमानदार होने का कारण उनका जीवन में कोई विपत्ति नहीं हुआ। पीछे हम पढ़ते हैं उनके अंदर कोई गलती ज्यादा लोगों को नहीं पकड़ पाया। एक ही गलती वो लोग बाद में ढूंढ के पकड़ लिया, वो गलती यही था, ये तो प्रार्थना करते हैं। क्या करते हैं? प्रार्थना करते हैं। इसलिए आज आप चेक कर लीजिए, परमेश्वर के साथ जो रिश्ता आप बनाया है वो रिश्ता में आप ईमानदार है क्या? कुछ साल पहले हम यीशु मसीह को ग्रहण किया, यीशु के लिए दिल दे दिया, यीशु के लिए हमारा जीवन को समर्पण किया। उस दिन से यीशु मसीह के साथ एक रिश्ता बनाया, लेकिन उस समय से हमारा रिश्ता यीशु मसीह के साथ हम ईमानदारी में संभाल रहे क्या? कितना लोग संभालते हैं? जो परमेश्वर के साथ एक संबंध, एक संपर्क हुआ है, उस समय से अभी तक परमेश्वर का संपर्क में, संबंध में, रिश्ता में, विश्वास में मैं ईमानदार हूं करके कितने लोगों को बोल सकते हैं? हालेलुया। Daniel के जीवन में ये था। आमीन। Daniel का वो किताब छह अध्याय होमवर्क है, घर पे जाके अच्छा से पढ़ना। आमीन। छह अध्याय अच्छा से पढ़ना। राजा ने कानून बनाया, अगले कुछ दिन के लिए राजा का सामने प्रणाम करना, राजा से दुआ करना। राजा भी खुश हो गया क्योंकि मुझसे कुछ लोग आराधना करे। अगर राजा को छोड़कर और किसी को प्रार्थना करे तो, और किसी को आराधना करे तो उनको पकड़ के कहां डालना? शेर का गुफा में। लेकिन Daniel राजा का बात मानने के लिए तैयार नहीं हुआ। उन्होंने अपना दरवाजा खुल्लम खोल दिया, उसके बाद प्रार्थना किया। ये कब से कर रहा था? कानून बनाने से पहले भी ये प्रार्थना स्वभाव था। लेकिन हमारा जीवन में हम प्रार्थना में ईमानदार है, जब प्रॉब्लम आते हैं तब, तब तक हमारा दरवाजा भी नहीं खोलेगा, प्रार्थना के लिए दिल भी नहीं खोलेगा, समय भी नहीं बिताएगा। लेकिन Daniel का जीवन में परेशानी आने से पहले जब यीशु मसीह को उन्होंने ग्रहण किया, तब से परमेश्वर के साथ जो रिलेशनशिप है, वो रिलेशनशिप में वो ईमानदार व्यक्ति था। हालेलुया।
इसलिए यीशु मसीह के साथ एक रिलेशन पाया हुआ, यीशु मसीह को अपना जीवन में परमेश्वर माना हुआ, प्रभु माना हुआ भाई और बहनों, कभी भी परमेश्वर का जो रिश्ता में आप लोग ढीला नहीं होना। आमीन। आपका जीवन में वातावरण कितना भी अनुकूल हो, कितना भी प्रतिकूल हो, कोई भी परेशानी हो, लेकिन परमेश्वर के साथ आपका एक संबंध होते हैं, प्यार होते हैं, प्रार्थना होते हैं, आराधना होते हैं, एक लगाव होते हैं, कभी भी ढीला नहीं होना है। आमीन। Daniel जैसा अपना जिंदगी जिस दिन यीशु मसीह को दिया है उसी दिन से एकदम मजबूत बनाकर विश्वास योग्य बनकर रहने वाला Daniel, आज मैं आपको गारंटी देता हूं, Daniel जैसा अपना जिंदगी को परमेश्वर के साथ संभालने वाला भाइयों, मैं आपको आज प्रॉमिस करता हूं, आप कभी भी शेर का गुफा में हड्डी बनकर नहीं गिरेगा, शत्रुओं का सामने कभी नाश नहीं होगा। आप अनेक लोगों का सामने और बड़ा अध्यक्ष बनकर देश में ऊंचा स्थान में विराजमान होने वाला है। हालेलुया, हालेलुया। ईमानदारी का आशीष यही है। अगर किसी को ये पाना चाहते हैं तो ये इंडिया के अंदर आप ऐसे बनने वाला है। हालेलुया। कितना लोग चाहते हैं Daniel जैसा परमेश्वर के साथ जो रिश्ता है उसमें मैं ईमानदार होकर रहेंगे। कुछ लोग परमेश्वर के साथ रिश्ता बनाते हैं केवल दो साल के लिए, जब तक मेरा बच्चों का शादी हो सकते हैं तब तक मैं चर्च में आते रहेंगे, जब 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 तक मेरा बच्चा विदेश में सेटल होगा तब तक आते रहेंगे, जब तक मेरा बुखार खत्म हो जाएगा तब तक आते रहेंगे, जब तक मेरा बेटा ठीक हो जाएगा तब तक मैं आते रहेंगे, जब तक मेरा कैंसर ठीक हो जाएगा तब तक मैं चर्च में जाते रहेंगे। हालेलुया। आपका मन का विचार हमें नहीं पता है, लेकिन परमेश्वर को पता है। हालेलुया। परमेश्वर के साथ जो रिश्ता बनाया है इसमें आप कितना ईमानदार है करके पास्टर को नहीं पता है। पास्टर आग बंद करके गला तोड़ के आपके लिए दुआ करेंगे, प्रभु जी ये सिस्टर का कैंसर को ठीक कर दे, इनका बुखार को ठीक कर दे, इनका बेटा को विदेश में लेके जाओ, इनका पढ़ाई को ऊंचा करे, आशीष करे, घर दे दो, गाड़ी दे दो, वो दे दो, ये दे दो, सब कुछ दे दो। लेकिन आप कितना परमेश्वर के साथ ईमानदार है आगे अभी क्या मन में सोच के हम पर आया है करके मुझसे नहीं पता, लेकिन प्रभु को पता है। हालेलुया। उस हिसाब से आपका जीवन में प्रभु कार्य करेंगे। हालेलुया। एक बार यीशु मसीह को ग्रहण करने के बाद, एक बार यीशु मसीह को समझने के बाद, यीशु मेरा उद्धार करता है, मुक्तिदाता है, मारने का समय तक मैं यीशु में बने रहेंगे। हालेलुया।
कितना भी कानून बदले, सिचुएशन बदले, लोग कुछ भी बोले, मेरा बारे में लोग कोई भी मजाक का बात बनाए, मैं यीशु से पीछे नहीं हटेगा। मरना जीना मैं यीशु के लिए। उस प्रकार का एक ईमानदार होकर परमेश्वर का विश्वास में, रिश्ता में आप आगे तक रहने के लिए समर्पण किया हुआ व्यक्ति है तो मैं आपको गारंटी देता हूं, Daniel जैसा आपका कभी भी लज्जित नहीं होगा। हालेलुया। आप पराजित नहीं होगा। आपका जिंदगी में स्वस्थ अनुभव आगे पीढ़ियों से पीढ़ियों तक आते रहेंगे। हालेलुया, हालेलुया। देखो अय्यूब का बारे में हम सबको पता है, अय्यूब भी एक विश्वास योग्य व्यक्ति था। वहां विश्वास योग्यता के लिए एक शब्द यूज किया हुआ है, अय्यूब खरा व्यक्ति था। शैतान बार बार विजिट किया है उनका घर, कुछ ना कुछ गलती ढूंढने के लिए, लेकिन शैतान चक्कर मार मार के मार मार के थक गया। उसके बाद ऊपर परमेश्वर का सामने जाके बताया, नीचे एक बंदा है, अनेक लोगों को मैं चक्कर मार के पॉकेट में डाल दिया, लेकिन एक व्यक्ति मेरा पॉकेट में नहीं आ रहे, उनका नाम है अय्यूब। वो इतना खरा व्यक्ति है, इतना ईमानदार है, इतना सच व्यक्ति है, परमेश्वर भी बताया, शैतान को देख के बताया, तुम तो एक जगह में बैठने वाला नहीं है, तुम घूम घूम के लोगों को गिराने वाला है। मेरा दास अय्यूब के ऊपर तुम नजर डाला है क्या? उनका जैसा ईमानदार व्यक्ति धरती में कोई नहीं है। परमेश्वर भी गवाही दिया, साथ साथ शैतान भी गवाही दिया। हालेलुया, हालेलुया। ऐसे परमेश्वर का रिश्ता में, विश्वास में एक ईमानदार होकर आप अय्यूब जैसा रह सकते तो ये नहीं बताएंगे अय्यूब का जीवन में प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम तो है, उनका पूरा चमड़ा एलर्जी से खराब हो गया, उनका बीबी पागल जैसा बात किया, आपको पता है। एक बार बताया, सुझाव दिया, तुम जाके आत्महत्या करो, मैं दूसरा आ, कहीं जा, जाता हूं, मायका, मायके पे जाता हूं, ऐसे भी बताया। लेकिन अय्यूब वहां का तवा लेकर <laughs> उनका पत्नी का सिर नहीं तोड़ा। क्या बताया? तुम तो बुद्धू जैसा बात करते हैं, हमारा परमेश्वर तो सब कुछ हमें दिया है, उनको लेने का अन-, अधिकार भी है। हालेलुया। आगे भी बहुत कुछ देने के लिए उनके पास है। आमीन। परमेश्वर का सामने इतना दुख का, बीमारी का समय में भी अय्यूब एक शब्द भी परमेश्वर के साथ जो रिश्ता है, विश्वास है, उसको ढीला करने वाला एक शब्द भी नहीं बताया। हालेलुया। ऐसे परमेश्वर के साथ तो जो विश्वास और रिश्ता आपने बनाया है, इसमें ईमानदार होकर रहना है, चाहे कुछ भी आए।
गुफा में भी डाले, जेल में भी डाले, हालेलुया, शेर भी आके खाने के लिए कोशिश करे, आपका सामने शद्रक मेशक अबेदनगो जैसा एक बहुत बड़ा अग्निकुंड तैयार किया है आपको जलाने के लिए, फ्राई करने के लिए, फिर भी अय्यूब जैसा पूरा शरीर में इंफेक्शन भर गया, बीमारी भर गए, फिर भी परमेश्वर के साथ जो रिश्ता है उसमें कोई ढीला नहीं आया है। हालेलुया। ऐसे रहना है। हम कभी-कभी सोचते हैं कुछ लोगों का जीवन में चमत्कार नहीं होते, हम इतना साल से प्रार्थना कर रहे हैं, कुछ लोगों का जीवन में चंगाई नहीं हो रहे, चंगाई क्यों नहीं हो रहे, बच्चा क्यों नहीं हो रहे, घर क्यों नहीं मिल रहे, बीमारी क्यों नहीं छोड़ के जा रहे, क्यों इनका जीवन में कोई उन्नति नहीं है, नौकरी नहीं मिल रहे, कुछ ना कुछ उनका जीवन में थोड़ा से वेट करके देखना, कुछ ना कुछ सिचुएशन में उनका अंदर का बात बाहर आते हुए मैं बहुत बार देखा है। हालेलुया। हम देखने के लिए टाइम लगा है इसके अंदर क्या है, लेकिन परमेश्वर शुरू से देखा है इसके अंदर क्या है, इसलिए परमेश्वर ने अभी तक आशीष नहीं किया। आमीन। बाहर कुछ, अंदर और कुछ। इंसान समझने के लिए समय लगेगा, इंसान को समझने के लिए समय लगेगा, लेकिन हमारा परमेश्वर कौन है? सर्वज्ञानी है। आमीन। जब आप यीशु में आते हैं, चर्च में आते हैं, प्रार्थना के लिए आते हैं, तब तक आपका मरने का समय तक जो आप सोच रखा है, क्या सोचने के लिए जा रहा है, सब कुछ परमेश्वर को पता है। हालेलुया। उस हिसाब से आपके साथ वो डीलिंग करते हैं। आमीन। लेकिन इतना बड़ा जानकारी रखने वाला परमेश्वर को समझकर उस तरीका में आप डील करें तो इतना बड़ा डीलिंग और कोई नहीं होगा। हालेलुया। लेकिन परमेश्वर को नहीं समझते हुए अपना बातों के अनुसार डीलिंग करें तो इतना बड़ा परेशानी आपका जीवन में होगा, यीशु में आने से कोई फायदा नहीं होगा। कितने लोगों को समझ में आ रहे हैं मेरे बात? हालेलुया। इसलिए मेरे भाई और बहनों, खरा दिल के साथ परमेश्वर के साथ जो रिश्ता विश्वास यीशु में है, गहरा समर्पण के साथ एक ईमानदार का अनुभव में आप परमेश्वर का रिश्ता को संभालो। मैं आपको गारंटी देता हूं, अय्यूब को आदर किया हुआ परमेश्वर आपको भी आदर करेंगे। हालेलुया। मैं समझता हूं यहां पर बैठने वाला, मेरा आवाज सुनने वाला अनेक लोग अय्यूब जैसा कष्ट में भी दुख में भी परमेश्वर के साथ जो रिश्ता है उसमें कोई आलसी और ढीला होने के लिए अनुमति नहीं दिया। कष्ट में भी दुख में भी परमेश्वर में ईमानदार होकर रहने वाला भाई और बहनों, मैं गारंटी देता हूं आपको प्रभु चट्टान के ऊपर ऊंचा करने के लिए जा रहा है। हालेलुया।
Daniel जैसा कष्ट में भी, दुख में भी, गुलामी में भी, विदेश में भी, प्रवास में भी यीशु मसीह के लिए ईमानदार होकर विश्वास को संभालने वाला भाई और बहनों, Daniel जैसा आप और अध्यक्ष बनने के लिए जा रहा है और देश का अधिकारी बनने के लिए जा रहा है। आपके साथ कोई नहीं होगा, आपका जिंदगी में साथ देने वाला कोई नहीं होगा, लेकिन परमेश्वर के साथ आप रिश्ता में ईमानदार होने का कारण मेरा प्रभु आपको आदर करने के लिए जा रहा है। हालेलुया, हालेलुया। Daniel परमेश्वर के साथ जो रिश्ता है उसमें ईमानदार था। नंबर टू, उनका प्रार्थना जीवन में Daniel एक ईमानदार व्यक्ति था। कितना लोग प्रार्थना जीवन में ईमानदार है? किसी को दिखाने के लिए कभी प्रार्थना नहीं करना, किसी को सुनाने के लिए भी नहीं करना। कुछ लोगों का प्रार्थना सुनने का समय समझ में आ जाता है, परमेश्वर को सिखाते हैं, परमेश्वर ऐसे ऐसे लिखा है, आपको नहीं पता है कि आपका वचन में ऐसे लिखा है। इसका मतलब परमेश्वर को रिमाइंड कर रहे हैं, परमेश्वर को ट्यूशन लगा रहे हैं, <laughs> ऐसे ऐसे वचन में लिखा है। भाई हमारा परमेश्वर वचन है, ऐसे परमेश्वर को सिखाने वाला प्रार्थना प्लीज नहीं करना। आपका दिल का बात विश्वास के साथ प्रभु से बताइए, आपको परमेश्वर उत्तर दे देंगे। हालेलुया। कुछ लोगों का प्रार्थना इतना लंबा होते हैं, अगर कलीसिया का आत्मिक अभिषेक के लिए प्रार्थना करने के लिए बोले तो वो कश्मीर से शुरू करेंगे, कन्याकुमारी में भी एंड नहीं होगा, उसके बाद श्रीलंका तक जाके रुके तो सही रहेगा। हमें पता नहीं क्या क्या बातें सिखाते हुए बताते हुए कम से कम आधा घंटे पौने घंटे, बाकी थर्टी एट फिफ्टी लोग पता नहीं रोटी बनाने के लिए जाते हैं, <laughs> सोते हैं, क्या करें, क्योंकि उनको ऑलरेडी अंडरस्टूड है, ये तो शुरू किया, ये तो आधा घंटे तक लेके जाएगा। हालेलुया, हालेलुया। आपका प्रार्थना में विषय में ईमानदार होकर रहिए। हालेलुया। कुछ लोग हैं ना प्रार्थना में कभी-कभी इतना ज्यादा प्रार्थना में दिन रात, एक हफ्ते दिन रात, आगे ग्यारह महीने प्रार्थना नहीं है।
वो व्यक्ति प्रार्थना में ईमानदार नहीं है। आप प्रार्थना एक बार शुरू करें तो कितना लंबा चौड़ा करना, इसका मतलब समय के बारे में नहीं, आप व्यक्तिगत रीति में करते रहना, लेकिन प्रार्थना नहीं छोड़ना। हालेलुया। कुछ लोग होते हैं जब जरूरत पड़ते हैं तब प्रार्थना चाहिए, बाकी समय कलीसिया भी नहीं चाहिए, पास्टर भी नहीं चाहिए, प्रार्थना भी नहीं सुनना, प्रार्थना करना नहीं, प्रार्थना में नहीं आएगा। वो भी प्रार्थना में ईमानदार नहीं। अपने आप चेक कर दीजिए, मैं किसी को नीचे करने के लिए नहीं है, हम सब परमेश्वर का प्यारा लोग हैं। आमीन। परमेश्वर चुन लिया हुआ लोग है, ये आपका कलीसिया है, हम यीशु मसीह का अंग है, यीशु मसीह का शरीर का अंग है। हमारा बलहीनता, हमारा प्रकृति, स्वभाव प्रभु जानते हैं, लेकिन प्रभु चाहते हैं कि हम परमेश्वर का सामने प्रार्थना जीवन में ईमानदार होना है। कुछ लोगों को मैंने नोटिस किया मेरा जीवन में भी, जब यीशु में आ गया तब इतना घंटे घंटे प्रार्थना करता था, चाबी लेके चर्च में जाके इतना प्रार्थना करता था बैठ के। अभी कुछ ना कुछ लेट हो गया, दो साल हो गया, तीन साल हो गया, ये तो अभी बहुत बड़ा आ, क्या बन गया, क्या बोल सकते हैं, प्रार्थना में ईमानदार नहीं, अपना आप सोचते हैं मैं कुछ हो गया है। इसलिए बिना प्रार्थना मेरा जीवन में सब कुछ पा सकते हैं। ऐसे नहीं होना। आपका जीवन में शुरुआत में शुरू किया हुआ प्रार्थना लाइफ मरने का समय तक आप संभालना है। हालेलुया। शायद प्रार्थना का जो टाइमिंग में फर्क आएगा, क्योंकि अभी मैं एक भाई को देखता हूं, हमारा प्रताप बेटा को, वो अभी उनको नौकरी नहीं है। नौकरी ना होने का कारण उनको समय मिलते हैं, यहाँ आके सुबह से लेकर शाम तक वचन पढ़ते हैं, प्रार्थना करते रहते हैं। लेकिन ड्यूटी करने के, सॉरी, उनको नौकरी मिलने के समय इतना समय नहीं मिलेगा। फिर भी आप प्रार्थना नहीं छोड़ना। आमीन। जब आपको नौकरी नहीं था आप ज्यादा प्रार्थना करता था। नौकरी मिलने के बाद आपको इतना टाइम नहीं मिलेगा, इतना टाइम प्रार्थना करने के लिए नहीं मिले तो अभी प्रार्थना का स्वभाव नहीं छोड़ना। हालेलुया। कितने लोगों को समझ में आ रहे हैं? आमीन। कुछ लोग जब बैचलर होते हैं तब कलीसिया के साथ, प्रभु का कामों के साथ समय निकालने के लिए बहुत ज़्यादा समय मिलते हैं। फैमिली होने के बाद, शादी होने के बाद उनको कमिटमेंट होते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत होते हैं। बच्चा होने के बाद रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ते रहेंगे, तब पगले जैसा समय निकालने के लिए शायद उनका पास समय नहीं होगा। फिर भी हमेशा के लिए जीरो में वो रिश्ता को प्रभु का कामों को नहीं लेके आना, उसमें थोड़ा सा वेरिएशन आए तो भी प्रभु का से, सेवा में शामिल होना नहीं छोड़ना। हालेलुया। कितने लोगों को मेरा बात समझ में आ जाते हैं? आमीन।
Daniel अपना प्रार्थना जीवन में ईमानदार था। Daniel का पुस्तक में आइए, आपको अच्छा से समझ में आएगा। अभी समय आगे हमारा सामने नहीं है। छह अध्याय में हम आने का समय और, और अच्छा से लिखा हुआ है। छह अध्याय में आइए, इसका दसवां वचन पढ़िए, दसवां वचन।
जब Daniel को मालूम हुआ कि उस पत्र पर हस्ताक्षर किया गया है, तब वह अपने घर में गया, जिसकी उपरोठी कोठरी की खिड़कियाँ यरूशलेम की ओर खुली रहती थीं, और अपनी रीति के अनुसार जैसा वह दिन में तीन बार अपने परमेश्वर के सामने घुटने टेककर प्रार्थना और धन्यवाद करता था, वैसे ही तब भी करता रहा।
आ, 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 देखो एक एक शब्द के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है वहां पर। उनका दरवाजा कैसे रहती थी? हाँ, परेशानी आने का समय नहीं, क्योंकि इज़राइल जनतों को, यहूदी लोगों का एक सिस्टम है, वो कहीं भी प्रवासी होके रहे, उनका मंदिर का ओर वो देखेंगे, दरवाजा खोल के उस तरफ देख के दुआ करेंगे। आमीन, आमीन। इसलिए Daniel अपना घर का दरवाजा यरूशलेम से बहुत किलोमीटर दूर रहते हैं, फिर भी वो मंदिर का याद रखते हुए, वो जगह में देखते हुए प्रार्थना करते हैं। विषय आने का समय दरवाजा नहीं खोला, वहां लिखा है उससे पगले भी दरवाजा प्रभु का ओर खुला था। हालेलुया। और लिखा है तीन बार वो प्रार्थना करता था। कैसे? पागले, विषय आने का समय शुरू किया हुआ काम नहीं है, पागले तीन बार प्रार्थना करता था, वैसे अभी भी वो कंटिन्यू कर रहे हैं। आमीन, हालेलुया। इसलिए प्रार्थना का जो आदत में, समय में, स्वभाव में Daniel ईमानदार होकर रहा है। आमीन। इसलिए भाई और बहनों, आप लोग प्रार्थना जीवन में ईमानदार होने के लिए कोशिश कीजिए। मैं आपको गारंटी देता हूं, कभी भी किसी का सामने घुटना टेकने का जरूरत नहीं पड़ेगा। आमीन, आमीन। BIBLE के अंदर अनेक प्रार्थना योद्धा लोग हैं, कोई भी लज्जित नहीं हुआ। कोई लज्जित हुआ है क्या? दा, आ, हम सबको पता है एलिया का बारे में। एलिया का बारे में, एलिया हमारा जैसा एक साधारण व्यक्ति था, हमारा जैसा एक साधारण व्यक्ति। दानी, सॉरी, आ, याकूब का पत्री में हम पढ़ते हैं, उन्होंने क्या किया? साढ़े तीन साल आकाश बंद होने के लिए बताया और उसके बाद बारिश गिरने के लिए भी प्रार्थना में बताया। ऐसे ही हुआ है। हालेलुया। इसका मतलब आपका प्रार्थना को आकाश बंद करने का ताकत है, आपको पता है। इसका मतलब कुंजी आपका हाथ में है। ऐसे तो यहां का जेल खोलने का, हाँ, कुंजी भी किसका हाथ में है? आपका हाथ में है। प्रूफ है BIBLE के अंदर। एक बहुत बड़ा पतरस प्रभु का दास को उस समय का हेरोदेश पकड़ के बंदी गृह में डाला। कलीसिया, प्रेरितों का पुस्तक बारह का छह में हम पढ़ते हैं, कलीसिया लगातार प्रार्थना करने लगा। तुरंत परमेश्वर ने क्या किया? एक स्वर्गदूत को भेजा, सारे दरवाजा खोल दिया। एक नहीं, जो नगर का बाहर जेल का है ना, बड़ा जो लोहे का, वहाँ भी खड़ा है सिपाही लोग, सबको गिरा के दरवाजा खोल के पतरस को बाहर लाया है। हालेलुया। ये दुनिया का सारे देखो कुंजियों को सर क्या बोल सकते हैं? हाँ, ये दुनिया का सारे ताला को तोड़ने का ताकत हमारा प्रार्थना में है। हालेलुया। अगर कोई आपका बच्चों का पढ़ाई को जादू टोना करके लॉक किया है तो कुछ लोग बोलते हैं ना, बंधन है पास्टर, मेरा बेटा को उठ नहीं पा रहे, प्रार्थ सॉरी पढ़ाई में प्रोग्रेस नहीं हो पा रही, कोई प्रार्थ सॉरी जादू टोना करके बाँध लिया। ये बांधा हुआ बंधन को तोड़ने के लिए हमारा प्रार्थना में ताकत है। हालेलुया, हालेलुया। अगर कोई कानून आपका खिलाफ है तो, अगर कोई अधिकारी आपका खिलाफ है तो, हमारा देश का कानून आपका खिलाफ है तो, इसका बीच में इसको बदलने का शक्ति हमारा प्रार्थना में है। <clears throat> हालेलुया। आप थोड़ा करके देखिए, मालूम पड़ेगा। इस तरह से करके देखा है, मेद्या पर्शिया का कानून बदल दिया। हालेलुया। यरूशलेम चर्च प्रार्थना करके देखा है, आमीन। पतरस को बांधा हुआ जेल का दरवाजा खुल गया। आमीन। आकाश का दरवाजा भी खोलने का, बंद करने का अधिकार आपका हाथ में है। हालेलुया। एलिया से पूछना कब बारिश चाहिए, योशुआ से पूछना, यहोशुआ से, सूरज आज उदय होना है नहीं होना है, वो भी चाबी मेरा पास है। हालेलुया, हालेलुया। अगर आप प्रार्थना करके बोलते हैं अभी से 24 घंटे सूरज वहाँ रहो, 24 घंटे दिन रहना है, अगर जरूरत पड़े तो आपका प्रार्थना से प्रभु ऐसे करेंगे। हालेलुया। जरूरत नहीं है तो प्रार्थना नहीं करना, प्रभु का नाम बदनाम हो जाएगा। हालेलुया, आमीन। किसी ने एक बार वचन से पढ़ा, पतरस है ना, पतरस पानी के ऊपर चला है, इसलिए एक व्यक्ति कहीं होके आ रहा था, इतना बड़ा बाढ़ है, प्रलय हो गया, क्योंकि उनको एक नदी पार करके जाना है। वो एक विश्वासी था, उन्होंने तुरंत याद किया, <laughs> पतरस पानी के ऊपर चला, इसलिए मैं विश्वासी हूँ, आज ये बाढ़ के ऊपर से मैं पार करके मेरा घर में जाएंगे। वो तो अपना हाथ पैर रखा, हमेशा के लिए गया। हालेलुया। इसलिए परमेश्वर से विशेष अगुवाई, रेमा, विशेष काउंसिल ऑफ गॉड, परमेश्वर का विशेष ना प्रेरणा से कोई काम के लिए कदम नहीं उठाना। कुछ लोग सोचते हैं यीशु चार दिन से कब्रिस्तान में शरीर पूरा खराब हो गया हुआ, लाजर को जीवन दिया, इसलिए आज मैं करेंगे काश्मीरी गेट में जाके वहां का कब्रिस्तान में हर एक जगह में जाके बोलेंगे सब बाहर आ जा, सब बाहर आ जा, सब बाहर आ जा। क्या आएगा? नहीं आएगा। वहां जो भाई लोग है पकड़ के आपको कोई मेंटल हॉस्पिटल में लेके जाएंगे। हालेलुया। अगर परमेश्वर का विशेष वाणी कुछ बातों को लेके ऐसे कुछ लोगों को बाहर निकालने के लिए बोले तो आप हिम्मत के जाके, हिम्मत के साथ जाके बोलिए, जरूर वो बाहर आएंगे। हालेलुया। नहीं तो ऐसे ऐसे लिखा है करके सोच के अपना बुद्धि से जाके कुछ करे है तो प्रभु का नाम महिमा नहीं होगा, बदनाम होगा। हालेलुया। कितने लोगों को मेरा बात समझ में आ रहे हैं? हमें कोई उल्टा नहीं लेना, हमारा परमेश्वर महान है। आमीन। चार नहीं चालीस साल मिट्टी हो गया हुआ व्यक्ति को भी जी उड़ाने वाला है हमारा परमेश्वर। आमीन। आदम से लेकर यीशु मसीह का आगमन तक का करोड़ों करोड़ों लोगों को यीशु मसीह का आगमन में यीशु बाहर निकालने के लिए जा रहा है। आमीन। ओ यीशु मसीह का आवाज सारे कब्रिस्तान में गूंजेंगे, सारे पवित्र लोग जी उड़कर यीशु मसीह के साथ जाएंगे। हालेलुया। ये काम करने वाला परमेश्वर है, लेकिन पृथ्वी में कुछ काम करने के लिए परमेश्वर हमारा हाथ में अधिकार दिया हुआ है। कुछ ना कुछ विशेष काम करने के लिए परमेश्वर से विशेष अगुवाई लेकर, वाणी लेकर जाना है, अपना बुद्धि से नहीं करना। आमीन। इसलिए अभी मेरा प्रचार हम मैं बंद करना चाहता हूँ। ईमानदार होकर Daniel रहा, इसलिए अन्य देश में, शत्रु देश में स्वस्थ बनकर आशीष पाया है। आमीन। एकदम स्वस्थता में उन्होंने रहा है। कितने लोग चाहते हैं ईमानदार होकर मैं रहेंगे, कितना भी वातावरण मेरा प्रतिकूल में आ जाए, उसका बीच में भी मैं स्वस्थ रहेंगे। हालेलुया।
ऐसे करने वाला परमेश्वर आपका साथ है। कितने लोग अभी परमेश्वर का सामने निर्णय ले लेंगे, प्रभु आपके साथ जो रिश्ता मैंने बनाया है, आपका विश्वास को मैंने आ, मेरा हृदय के अंदर लाया है, मरने का समय तक इसको मैं संभालेंगे। हमें कभी भी मैं ढीला नहीं होगा, कभी भी मैं अविश्वास योग्य नहीं बनेगा। मैं विश्वास में ईमानदार होकर स्थिर बनकर कोई भी परेशानी समस्या आए आपके लिए मरने का समय तक रहेंगे करके कितने लोग निर्णय ले लेंगे। नंबर टू, हम Daniel प्रार्थना जीवन में एक ईमानदार व्यक्ति था। कितने लोग परमेश्वर का सामने बताएँगे, प्रभु प्रार्थना में मेरा जीवन में ईमानदार बनना मैं चाहता हूँ। पिछले समय में जो गलती हुआ है क्षमा कीजिए। हमारा परमेश्वर दयालु है, कठोर नहीं है। वो हमें बचाना चाहते हैं, हमें आशीष करना चाहते हैं। गलतियों को अंगीकार कीजिए, एक निर्णय ले लीजिए, प्रभु से प्रार्थना करें, प्रभु एक ईमानदार व्यक्ति मुझे बना दीजिए। ईमानदारी का स्वभाव वो जैसे Daniel के अंदर था, अय्यूब के अंदर था, अब्राहम के अंदर था, नूह के अंदर था, ओ शमूएल के अंदर था, अनेक प्रभु का दास लोगों के अंदर था, मूसा के अंदर था, वैसे मेरे अंदर भी दे दीजिए करके कितने लोग समर्पण करके प्रार्थना करना चाहते हैं, कितने लोग निर्णय लेना चाहते हैं, प्रभु का सामने प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, हर एक व्यक्ति को मैं आशीष करता हूं। सुना हुआ वचन के अनुसार ईमानदार बनकर परमेश्वर के साथ जो रिश्ता बनाया है उसमें ईमानदार बनकर रहने की प्रार्थना करते हैं। प्रभु यीशु प्रार्थना जीवन में ईमानदार होकर रहने के लिए मैं प्रार्थना करता हूं। हर एक व्यक्ति को मैं आशीष करता हूं, यीशु नासरी का नाम से मांगते हैं, आमीन। प्रभु हमारा प्रार्थना सुना है, हाथों को उठाकर धन्यवाद करें। हालेलुया, हालेलुया, आमीन।